हापुड़ की तीर्थनगरी बृजघाट में ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष की वट अमावस्या पर गंगा में लाखों श्रद्धालुओं ने आस्था की डुबकी लगाई, तो वहीं वट वृक्ष की पूजा कर सुहागिनों ने 16 श्रृंगार कर अपने पति की दीर्घायु की कामना भी की। delhi, हरियाणा, राजस्थान समेत पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अलग अलग जिलों से लाखों की संख्या में श्रद्धालु पहुंचे और प्रशासन की ओर से श्रद्धालुओं की सुरक्षा और शांति व्यवस्था के लिए पूरी तरह से चाक चौबंद व्यवस्था की गई है, जहां सादे कपड़ों में भी पुलिसकर्मी तैनात है और संदिग्ध लोगों पर भी नजर रखी जा रही है।
ये गढ़ गंगा है और आज मावस है। ये बड़ मावस भी बोली जाती है आज के दिन। इसका महत्व एक तो पितरों के लिए होता है, दूसरा इसके लिए सुहागनों के लिए भी होता है, जो व्रत करती हैं और बड़ के पेड़ की परिक्रमा करती हैं। सावित्री ने अपने पति की जान बचाने के लिए ये व्रत किया था। यमराज से उन्होंने अपने पति की जान मतलब जिंदगी मांगी थी कि उन्होंने बोला था कि मैं सावित्री ये जो है बड़े मावस का व्रत करूंगी और बड़ की परिक्रमा करूंगी।
आज जेठ मास की अमावस्या, जिसको बड़ा अमावस्या के रूप में मनाया जाता है और ये बहुत ही पावन पर्व है। स्त्रियां इस दिन व्रत रह कर के अपने सुहाग के लिए, अपने बच्चों के लिए दीर्घायु की प्रार्थना करती हैं। यहाँ काफ़ी भारी संख्या में यहाँ भिन्न भिन्न जिलों से आए हुए, यहाँ delhi, हरियाणा, राजस्थान, देश विदेश से यहाँ लोग आते हैं, आके माँ गंगा का स्नान करते हैं और पुण्य लाभ कमाते हैं।
इस समय मौजूद हैं आस्था के मिनी महाकुंभ में। आपको बता दें आज जेठ अमावस्या है, तो वहीं बड़ा अमावस्या के नाम से भी इसे जाना जाता है। कल रात से ही delhi, हरियाणा, राजस्थान व उत्तर प्रदेश के जनपदों से लाखों की संख्या में श्रद्धालु यहाँ पहुंचे हैं और मां गंगा में आस्था की डुबकी लगाते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें आज ही के दिन सावित्री ने यमराज से अपने पति के प्राण वापस लिए थे, तो वहीं यमराज ने सावित्री को सौभाग्यवती होने का भी आशीर्वाद दिया था। आज ही के दिन महिलाएं बड़ की पूजा करती हैं और उसकी परिक्रमा कर अपने पति की लंबी आयु के लिए भी कामना करती हैं। तो श्रद्धा का सैलाब साफ तौर पर देखा जा सकता है। Network10 आपको तस्वीरें दिखा रहा है किस तरह से आस्था का सैलाब यहाँ पर उमड़ा है और लाखों की संख्या में श्रद्धालु यहाँ पहुंचे हैं और मां गंगा में आस्था की डुबकी लगाते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं आपको बता दें बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं की तादाद भी देखी जा रही है, तो भाई गंगा घाटों पर अपने पूर्वजों की आत्माओं की शांति के लिए पिंडदान, तर्पण व पूजा पाठ करते हुए भी नजर आ रहे हैं। वहीं अगर सुरक्षा व्यवस्था की बात करते हैं तो चप्पे चप्पे पर पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है ताकि आने वाले श्रद्धालुओं के लिए कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े। हालांकि आपको बता दें जिस तरह से आप अगर पूर्णिमा और अमावस की बात करें पिछली बार की, तो कहीं ना कहीं आने वाले श्रद्धालुओं को जाम के जाम से भी जूझना पड़ा था। मगर इस बार प्रशासन ने कल 11 बजे से आज रात्रि के 8 बजे तक भारी वाहनों का जो रूट है उसको भी डायवर्जन कर दिया है। आस्था का सैलाब साफ तौर पर तस्वीरों में देखा जा सकता है। बड़ी संख्या में श्रद्धालु यहाँ गोता लगा रहे हैं। मैं कैमरामैन से कहूंगा, कैमरामैन एक बार दिखाएं किस तरह से श्रद्धालु पहुंचे हैं और मां गंगा में आस्था की डुबकी लगा रहे हैं। वही दूध की जो धार है उसे भी चढ़ाते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं बैरिकेटिंग की व्यवस्था भी प्रशासन ने की है ताकि जो श्रद्धालु हैं बैरिकेटिंग से आगे ना जाएं और कोई अनहोनी घटना भी यहां पर ना घट सके। वहीं श्रद्धालुओं की सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनजर प्रशासन ने नाविक भी लगा दिए गए हैं, गोताखोरों की टीम भी लगा दी गई है। तो कहीं ना कहीं चाक चौबंद व्यवस्था प्रशासन द्वारा आने वाले श्रद्धालुओं के लिए की गई है। कैमरा पर्सन सोनू के साथ राजकुमार शर्मा, Network10 हापुड़।